आतंकियों के राडार पर यूपी, टाइमर बम मिलने से फैली सनसनी, आतंक में महिला का नाम शामिल, RAM MANDIR से नाराज हैं आतंकी। आतंकियों की नजर हमेशा से यूपी पर बनी रहती है। जनसंख्या की दृष्टि से यूपी एक बड़ा सूबा है। ऐसे में आतंकियों के लिए यूपी एक पसंदीदा जगह बन जाती है। फिलहाल Muzaffarnagar में यूपी STF को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने दो आरोपियों को चार टाइमर बम के साथ गिरफ्तार किया है। UP STF की ओर से खुफिया सूचना के आधार पर बड़ी कार्रवाई की गई, जिसके बाद दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। इस कार्रवाई में आरोपियों के पास चार देसी टाइमर बम मिले। हालांकि टाइमर बम को किस उद्देश्य से लाया गया, इस मामले की जांच चल रही है। बता दें कि पुलिस ने जिन दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जावेद नाम का युवक उसमें से एक है। फिलहाल UP STF जावेद समेत दोनों आरोपियों से पूछताछ कर रही है। बता दें कि लोकसभा चुनाव नजदीक है और आतंकियों द्वारा देश और पूरे यूपी को दहलाने की कोशिश की जा रही है। बता दें कि आरोपी जावेद Muzaffarnagar जिले का निवासी है। जावेद ने पूछताछ में बताया कि ये टाइमर बम एक महिला ने मंगवाया था, जो अभी फरार बताई जा रही है। UP STF दोनों आरोपियों से पूछताछ में जुटी हुई है और इस संदिग्ध महिला के बारे में जानकारी इकट्ठा कर रही है। बताया जा रहा है कि इस महिला ने जावेद को टाइमर बम का ऑर्डर दिया था। पुलिस इसकी जांच कर रही है। बता दें कि जब से RAM MANDIR का उद्घाटन हुआ है और ज्ञानवापी व्यासजी तहखाने में हिंदुओं को पूजा का अधिकार मिला है, तब से आतंकी इस्लाम के नाम पर यूपी और पूरे देश का माहौल बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। बता दें कि हाल ही में AYODHYA के RAM MANDIR में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की गई। भारत के इतिहास में 22 जनवरी 2024 का दिन सुनहरे अक्षरों में दर्ज हो चुका है। ये पल सभी के लिए बहुत ही खास और ऐतिहासिक रहा। बता दें कि AYODHYA में 70 एकड़ भूमि पर बने भव्य RAM MANDIR में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की गई। इस दिन का इंतजार राम भक्त बेसब्री से कर रहे थे। इस दौरान राम भक्त लाखों की संख्या में मौजूद रहे। पूरे देश में हर्षोल्लास देखने को मिला। इतना ही नहीं, अदालत के आदेश के बाद ज्ञानवापी स्थित व्यास तहखाने में हिंदुओं को पूजा पाठ की अनुमति दी गई, जिसके बाद हिंदुओं में खुशी दिखी, लेकिन मुस्लिम पक्ष नाराज दिखा। जिसके बाद मुस्लिम पक्ष ने कोर्ट में याचिका डाली, जिसकी सुनवाई 28 फरवरी को होगी। हिंदू पक्ष के अधिवक्ता मदन मोहन ने बताया कि अपर जिला न्यायाधीश अनिल कुमार की अदालत ने ज्ञानवापी मस्जिद समिति की याचिका पर सुनवाई की तारीख 28 फरवरी तय की है। वाराणसी की जिला अदालत ने 31 जनवरी को फैसला सुनाया था।
एक पुजारी ज्ञानवापी मस्जिद के दक्षिणी तहखाने में प्रतिमाओं के सामने प्रार्थना कर सकता है। ज्ञानवापी मस्जिद समिति जिला अदालत के इस फैसले के खिलाफ पहले सुप्रीम कोर्ट गया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट जाने को कहा। इसके बाद मस्जिद समिति ने इलाहाबाद हाई कोर्ट में एक याचिका दायर की, जिसके बाद सुनवाई की तारीख 28 फरवरी तय की गई। बता दें कि यूपी में ऐसे वारदात लगातार देखने को मिल रहे हैं, जिसके बाद पुलिस मुस्तैद है, लगातार धरपकड़ की जा रही है। ऐसे में AYODHYA से भी एक डराने वाली खबर सामने आई है, जिसमें AYODHYA के श्री RAM MANDIR को बम से उड़ाने की धमकी दी गई है। बता दें कि पुलिस को एक धमकी भरा पत्र मिला, जिसमें AYODHYA के RAM MANDIR को बम से उड़ाने की बात लिखी है। पुलिस को मिले इस धमकी भरे पत्र में एक फोन नंबर भी प्राप्त हुआ है। पुलिस को यह पत्र सीतापुर रोड स्थित पाल रेस्टोरेंट में मिली, जिसके बाद पुलिस थानों में अफरा तफरी मच गई। फिलहाल पुलिस ने इस धमकी भरे पत्र को गंभीरता से लेते हुए जांच शुरू कर दी है। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए कुछ अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया और संदिग्धों की तलाश शुरू कर दी। इसके साथ ही मंदिर की सिक्योरिटी में लगे खुफिया एजेंसियों और सुरक्षा व्यवस्था को अलर्ट मोड पर रखा गया है। बता दें कि हल्द्वानी के बनभूलपुरा में 8 फरवरी को जिस प्रकार से हिंसा के मामले सामने आए, उसी प्रकार की स्थिति Muzaffarnagar में दोहराने की कोशिश की जा रही है। हल्द्वानी के बनभूलपुरा इलाके में बीते 8 फरवरी को अतिक्रमण हटाने गई प्रशासन और पुलिस की टीम पर पथराव और आगजनी के दौरान नगर निगम और सरकारी संपत्ति का भारी नुकसान हुआ। इसका आकलन करने के बाद नगर निगम ने मुख्य आरोपी अब्दुल मलिक को नुकसान की भरपाई के लिए वसूली नोटिस जारी कर दिया है। नगर निगम ने आरोपी को 15 फरवरी तक भरपाई की रकम 2.45 करोड़ रुपए अदा करने को कहा। साथ ही डेडलाइन के उल्लंघन पर कानूनी कार्रवाई की चेतावनी भी दी। बनभूलपुरा में कथित अवैध मस्जिद और मदरसे पर प्रशासन द्वारा चलाए गए विध्वंस अभियान के बाद हुई हिंसा को लेकर इलाके में तलाशी अभियान चलाया गया। मामले में पुलिस ने अब तक 30 लोगों को गिरफ्तार किया है और कई लोग अभी भी रडार पर हैं। गिरफ्तार लोगों के कब्जे से उत्तराखंड पुलिस ने कई हथियार भी बरामद किए। प्रशासन ने अब हल्द्वानी के कई हिस्सों से कर्फ्यू में ढील दी है, लेकिन जिले का बनभूलपुरा इलाका अब भी भीषण कर्फ्यू की चपेट में है। लोगों से सख्ती से कहा गया है कि घर के अंदर रहे। हालात तनावपूर्ण होने के चलते कई परिवार अपना घर छोड़कर पलायन को मजबूर हैं, लेकिन प्रशासन ने बनभूलपुरा के सभी एंट्री और एग्जिट पॉइंट्स को सील कर रखा है। यहां से ना तो लोगों का बाहर जाने की इजाजत दी गई है और ना ही कोई अंदर आ सकता है। सूत्रों ने बताया कि इलाके को सील करने का फैसला पुलिस ने इसलिए लिया क्योंकि जांचकर्ताओं को लगता है कि बड़े पैमाने पर हिंसा में शामिल दंगाई भाग सकते हैं। जिन इलाकों में अभी भी कर्फ्यू लगा हुआ है, उन्हें छोड़कर हल्द्वानी के कई हिस्सों में इंटरनेट सेवाएं बहाल कर दी गई है।
जमीयत उलेमाए हिंद के एक प्रतिनिधिमंडल ने बीते दिन हल्द्वानी का दौरा किया और एसडीएम के साथ बैठक की, जहां उन्होंने प्रशासन से भी बातचीत की। बैठक एक घंटे से अधिक समय तक चली। एसडीएम के साथ बैठक करने के बाद जमीयत उलेमाए हिंद के महासचिव अब्दुल रजीक ने कहा कि प्रशासन ने मस्जिद गिराने का फैसला जल्दीबाजी में लिया, जिससे इलाके में तनाव पैदा हुआ। संगठन के महासचिव ने कहा, हम यहाँ क्षेत्र में शांति की अपील करने आए। हमने एसडीएम से यह सुनिश्चित करने का अनुरोध किया है कि निर्दोष लोगों के खिलाफ कार्रवाई ना की जाए। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि विध्वंस अभियान अचानक चलाया गया। प्रशासन को अदालत के आदेशों का इंतजार करना चाहिए था। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने घोषणा की है कि उसी स्थान पर एक पुलिस स्टेशन बनाया जाएगा जहां मस्जिद और मदरसे को ध्वस्त किया गया है। उत्तराखंड के हल्द्वानी हिंसे में आरोपियों को गिरफ्त में लेने की योजना तैयार की गई है। हल्द्वानी हिंसा के मास्टरमाइंड अब्दुल मलिक के खिलाफ कुर्की के आदेश तक जारी कर दिए गए हैं। हल्द्वानी सिविल कोर्ट ने हिंसा मामले के मास्टरमाइंड अब्दुल मलिक समेत नौ आरोपियों की संपत्ति कुर्क करने का आदेश जारी किया है। नैनीताल पुलिस और प्रशासन की ओर से आदेश के अनुपालन की कार्रवाई भी शुरू कर दी गई है। नैनीताल पुलिस का कहना है कि आज से इस मामले में आरोपियों की संपत्ति को चिन्हित किए जाने की कार्रवाई शुरू की जाएगी। इसके साथ ही पुलिस प्रशासन ने मुरादाबाद और बरेली जोन को चिन्हित उपद्रवियों के संबंध में जानकारी साझा की है। पुलिस हर आरोपी की धरपकड़ कार्रवाई में सहयोग का अनुरोध किया गया है। माना जा रहा है कि हल्द्वानी हिंसा के बाद यह आरोपी यूपी की सीमा में प्रवेश कर सकते हैं, इसलिए हल्द्वानी पुलिस और प्रशासन की टीम दो जोनों की पुलिस से मदद मांग रही है। बता दें कि भारत हमेशा से आतंकवाद से ग्रसित रहा है और अब इसके लिए ठोस कार्रवाई की जा रही है और कानून भी बनाए जा रहे हैं। हाल ही में प्रस्तावित नए कानून भारतीय न्याय संहिता में पहली बार आतंकवाद को परिभाषित किया गया है। प्रस्तावित कानून में मौजूदा आधुनिक तकनीकी युग और आतंक के विभिन्न रूपों को ध्यान में रखते हुए आतंकवाद की बहुत ही व्यापक परिभाषा दी गई है। देश ही नहीं विदेश में भी किए गए आतंकी कृत्य को परिभाषा में शामिल किया गया है। भारत की एकता, अखंडता, संप्रभुता को चोट पहुंचाने के प्रयास के साथ देश को आर्थिक रूप से अस्थिर करने का प्रयास भी इसमें शामिल है। नए कानून में आतंकवाद को जिस तरह परिभाषित किया गया है, उससे आतंकवाद से निपटने में और धार मिलेगी। बता दें कि विभिन्न अपराधों को परिभाषित करने वाले और उनके लिए सजा तय करने वाली मौजूदा आईपीसी में आतंकवाद परिभाषित नहीं है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देख रहे थे कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी। नमस्कार।